है व्यवान प्रिया है विलकम बैक टुब चानल तो इस आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कुरूंगी हंडेड़ पसंट नाच्रल हो में डी आइवाई फेस मास्ट जो पिंपल्स एगनेस और उनके जो दाखदब्बे होते उनको हंडेड़ पसंट ठीक करेगा बट आप सब के साथ हमेशा honest रहना चाहती हो क्योंकि बाग के लोगों की तरह मुझे बिल्कुल बोलना नहीं कि पिंपल्स रात तो रात गायब हो जाएंगे अगर वैसा होता ना फ्रेंच तो आज तक किसी के भी फेस के ओपर आपको एक भी बिल्कुल नहीं दिखता तो वह सब फे और रख देले आपको एक टेबिल्स पूंञा पाउडर लेना है क्यूंकि हल्ली में होते एं्नेचे बैक्टिरियल बापटीबस के घर देघटीरे क्ने काम हल्दी करते अबर सब्सक्त अट अब करदेगा ओर साथ है मास्क में आपको एड़ करना है एक चुमर्ज दburger को स्टेडिक होता है अगर आपके स्किन ऑयली है अपके फेस के उपर बहुत ज़्यादा पिंपन पोर से तो ही आपको नीमू डालना है आदाच नीमबू lemon juice में होता है citric acid जो acne scars को lighten करने का काम करेगा और साथी साथ इसमें भी है antibacterial property जो pimples के bacteria को kill करता है बेसी सेली इस mask में मैंने add किया है हल्दी, खटी दही और lemon juice जिन तीनों में भी एक common property वो है antibacterial property जो pimples और acne causing bacteria को पूरी तरीके से खतम कर देंगी और आपकी skin flawless हो जाएगी बेट गईज मैं आपको यह बिल्कुल दावा नहीं करूंगी कि रात तो रात आपके pimples गायक हो जाएगी बिल्कुल नहीं वैसा बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि कोई भी चीज आपको you know repeatedly करने अगर आपके पास यह इस तरीकी का face pack brush है तो आप उसकी मदद से यह मास्क लगा सकते हो अगर नहीं है तो आप सीधी सीधी उंगलियों की मदद से भी अपलाई कर सकते हो यह आप सोच रहे होंगे कि मेरे face की ऊपर तो एक भी विंबल नहीं और फिर भी यह मास्क मैं लगा हो मेरे मेडिस आपके साथ शेयर करती हूँ वो खुद पर पहले ट्राइब करती हूँ तसलिक करती कि उसके कोई side effects नहीं है उसके बाद है आपके साथ शेयर करती हूँ तो अगर आपके फेस पे पिंपल से एकने से उनके दाग है तो प्लीज यह मास्क आप ज़रू कर सकते हो और संटानी रिमूट करने के लिए हाथों के उपर भी अपला कीजीगा आप आपके फेस के उपर तक्रीबन 10 से 15 में तक रख सकते हूँ और फिर बिना फेस वाश का यूज किये सिर्फ ठंडे पाने से 4-5 बारी आप फेस वाश कीजीगा थोड़ा वाद हल्दी क स्टेंस आपके फेस के उपर रहेंगे डोंट फरी फेस मास अपलाई करने के बाद तक्रीबन 3-4 गंडे तक आप प्लीज फेस वाच मत यूज कीजीगा और यह आप देख सेते हो और रिजल्ट अच्छा आया है एक बार यूज कीजीगा और एक्सपिरेंस आप मुझे शे देख केर बाबाए